Hello everyone, welcome back to my channel. Last episode में हमने देखा था कि यूजिंग सूजी की ग्रैंड माँ को एक सेलफोन गिफ्ट करता है। अब वो पूछ रही होती है कि आप मुझे कैसे नहीं भूलेंगी, तो वो बता देती है कि वॉलपेपर पर तुम्हारी पिक्चर लगी हुई है और साथ में ग्रैंड सन इन लॉ की भी पिक्चर है, तो मैं तुम दोनों को नहीं भूल सकती हूँ। यहाँ वो ये पिक्चर देखती है और यूजिंग से पूछने लग जाती है। यूजिंग वहाँ से चला जाता है और बाकी सब भी उससे छेड़ के वहाँ से चले जाते हैं। एक्चुअल में स्नो की आज फर्स्ट नाइट होती है, तो नर्सिंग होम में एक फंक्शन होता है, उन सब ने वहाँ पार्टिसिपेट करना होता है ताकि ग्रैंड माँ का मूड अच्छा हो। अब ये सब लोग यहाँ पर परफॉर्मेंस दे रहे होते हैं, बट यहाँ पे ग्रैंड माँ कहती है कि तुम किसे ढूंढ रहे हो, मैं तुम्हें बता देती हूँ, तुम सूजी को ढूंढ रहे हो, मुझे अच्छे से पता है। फिर वो उसे इशारा करके दिखाती हैं कि सूजी तो वो है, और फिर हम सूजी को देखते हैं, वो डांस परफॉर्म वगैरह करती है और बहुत ज्यादा खूबसूरत लग रही होती है। यहाँ यूजिंग तो बस उसे देखे ही जा रहा होता है, वो काफी अच्छे से परफॉर्मेंस देती है और यूजिंग जल्दी से उसका ये वीडियो बना लेता है और बहुत ज्यादा खुश हो रहा होता है। उसके ऊपर से उसकी नजरें हटाना मुश्किल हो जाता है। एंड then friends, अब जब वो परफॉर्मेंस दे देती है तो हान आता है और कहता है कि अब हम सब ने स्टेज पे जाना है। अब वो सब लोग स्टेज पे जाते हैं क्योंकि उन्होंने सारी प्रिपरेशन की होती है। तो यहाँ पर अब सबने एक दूसरे का हाथ पकड़ना होता है, तो यूजिंग यहाँ उसे देख रहा होता है। वो जल्दी से अपना हाथ आगे बढ़ाती है और यूजिंग का हाथ पकड़ लेती है और यहाँ पर यूजिंग बहुत ज्यादा खुश होता है। बट इतने में हम देखते हैं कि यूजिंग की तबीयत खराब हो जाती है और उसकी स्प्लिट पर्सनैलिटी अपेयर हो जाती है और जब वो अपेयर होती है वो खुद भी हैरान हो जाती है कि मैं कहाँ हूँ। एंड then friends, अब यहाँ पर फंक्शन खत्म हो जाता है, अब सब लोग जा रहे होते हैं। तो यहाँ पर यूजिंग भी ग्रैंड माँ को बाय करने आता है, बट यहाँ पर ग्रैंड माँ उसे देखकर कहती है तुम कौन हो। सूजी हैरान होती है और कहती है ये यूजिंग है। यूजिंग कहता है आप मुझे भूल भी गई, तो वो कहती है नहीं, तुम यूजिंग नहीं हो, तुम मेरे ग्रैंड सन इन लॉ नहीं हो, तुम्हारा फेस इस तरह का नहीं है, तुम कोई और हो, तुम झूठ मत बोलो। अब यहाँ वो बस सूजी को देखकर मुस्कुरा रहा होता है। बाहर जाने के बाद हान और वैन कहते हैं कि हम तो अपना डिनर करने जा रहे हैं, लेकिन वो लोग इस बात से नहीं मानते हैं। यूजिंग उससे कहता है कि हमें वॉक पे जाना चाहिए। ये उसकी स्प्लिट पर्सनैलिटी होती है, वो खुद नहीं होता है। और बाहर अब स्नो हो रही होती, अब उसकी स्प्लिट पर्सनैलिटी कहती है कि फर्स्ट स्नो में अगर फर्स्ट किस की जाए तो वो हमेशा साथ रहते हैं। एंड then friends, यहाँ हम देखते हैं कि ये बात सुनकर सूजी जल्दी से आगे बढ़ती है और उसे किस कर देती है। सीन शिफ्ट होता है और हम यहाँ देखते हैं कि यूजिंग की अब मॉर्निंग में जाग होती है और वो अब रियल यूजिंग होता है और वो सोच रहा होता है कि मुझे तो सूजी ने स्लैप भी नहीं किया था, इसका मतलब ये है मेरी स्प्लिट पर्सनैलिटी सिर्फ उसके छूने से ही बाहर आ जाती है। नेक्स्ट मॉर्निंग में हम देखते हैं कि यहाँ सब लोग सूजी को देखकर गॉसिप्स कर रहे होते हैं। सूजी बहुत परेशान होती है कि ये सब उसे देखकर इस तरह की बातें क्यों कर रहे होते हैं। एक्चुअल में ऑनलाइन किसी ने उसके बारे में पोस्ट किया होता है कि सूजी एक रिच पर्सन को देखकर उसके साथ अफेयर चलाने की कोशिश कर रही है और उसके पैसों का फायदा उठाना चाहती है। अब कुछ लड़कियां गॉसिप करके जा रही होती है तो वो कहती है तुम लोग आखिर किस बारे में बात कर रहे हो, सूजी को इस बारे में कुछ पता नहीं होता है। हान आगे बढ़ता है और उन्हें उससे बात नहीं करने देता है। वो बहुत परेशान होती है तो हान उसे रोकता है और कहता है मैं तुमसे खुद बात करता हूँ। अब यहाँ पर वो उसे वो आर्टिकल दिखाता है जिसमें उनके बारे में बातें लिखी भी होती हैं। बट यहाँ पर हान और वैन परेशान होते हैं कि सूजी को बुरा लग रहा होगा, बट सूजी को बिल्कुल भी बुरा नहीं लग रहा होता है। वो लोग कहते हैं कि हमें चेक करना चाहिए आर्टिकल किसने लिखा है, तो वो कहती है कि वैसे वो लोग सही ही कह रहे हैं, इन्फॉर्मेशन गलत नहीं है। आफ्टर ऑल यूजंग और मैं एक दूसरे के साथ काम के सिलसिले में ही है और मैं उससे पैसे ले रही हूँ। अब वो उठ के जाने लगती है तो यहाँ पर वैन उसे पूछती है कहाँ जा रही हो, तो वो कहती है मैंने पार्ट टाइम जॉब करना है, तुम्हें पता है ना कि मुझे बहुत से काम है। सीन शिफ्ट होता है और हम यहाँ देखते हैं कि वो अपना जॉब कर रही होती है। इतने में वहाँ एक न्यू करेक्टर आता है और वो लड़की उसे देखकर कहती है कि तुम इतनी खूबसूरत भी नहीं हो। सूजी कहती है अगर आप मुझसे इस आर्टिकल के बारे में बात करना चाहती है तो मैं आपसे बात नहीं करूँ, बट वो कहती है मैंने तुमसे बहुत जरूरी बात करनी और ये यूजिन के मामले में है। एक्चुअल में इस लड़की का नाम हायुन है और ये अपने आप को यूजिन की फियांसी बता रही होती है और कहती है जो आर्टिकल आज हर जगह था वो मैंने ही छपवाया था। अब वो बता रही होती है कि मैं बहुत ज्यादा रिच हूँ और मैं और यूजिन एक दूसरे को पसंद करते हैं, हम इकट्ठे रहे हैं, हमारा बचपन इकट्ठे गुजरा है, हमारे पेरेंट्स अच्छे फ्रेंड्स हैं, तो तुम जैसी लड़की उसके लिए सूटेबल नहीं है, तुम बहुत ज्यादा गरीब हो, तो बेहतर है तुम उससे दूर रहने की कोशिश करो। यहाँ वो उसकी बातें नहीं सुन रही होती है तो वो कहती है कि क्या तुम मेरी बातें सुन भी रही हो, तो वो कहती है नहीं, मैं बस समराइज कर रही हूँ कि तुम क्या कहना चाहती हो। फिर वो उसे कहती है कि तुम बस ये चाहती हो कि मैं यूजिंग से अपना रिलेशनशिप ना रखूं, लेकिन मैं तुम्हें बताना चाहती हूँ कि यूजिंग एक मेच्योर और अडल्ट है और तुम कोई नहीं होती हो उसके फैसले मुझे बताने वाले। अगर उसे मैं पसंद नहीं हूँ वो मुझे खुद बताएगा। इस बात से हायुन को बहुत ज्यादा गुस्सा आता है, वो उठ के उस पर पानी का गिलास फेंकने लगती है, बट यहाँ पर पता नहीं कहाँ से यूजिंग आ जाता है और उसे बचा लेता है। वो उसे देखती ही रहती है। सीन शिफ्ट होता है और हम यहाँ अब देखते हैं सूजी को जो सारी बात वैन को बता रही होती है। वैन उसे कहती है तुम्हें तो उसे थप्पड़ लगाना चाहिए था, तो वो कहती है कि मुझे अच्छा नहीं लगा, आफ्टर ऑल वो यूजिन की फियांसी है, मैं उसे थप्पड़ कैसे लगा सकती हूँ। तो वो कहती है तुम उसकी बातों में इतनी जल्दी कैसे आ गई। फिर वो कहती है कि मैं बहुत से के ड्रामास देख सक देख चुकी हूँ और मुझे बहुत ज्यादा एक्सपीरियंस है इन बातों का। जो लोग किसी के लव में आते हैं वो यकीनन सिर्फ जेलस होते हैं। मुझे अच्छे से पता है यूजिन तुमसे मोहब्बत करता है, तुमसे रिलेशनशिप चाहता है, क्योंकि तुम लोगों ने एक दूसरे को कितनी दफा किस कर चुके हो, तो बेहतर है कि तुम और देरी मत करो, तुम यूजिन को अपने बारे में सच बता दो कि तुम भी उसे पसंद करती हो। फिर वो कहती है जैसे मैं हान को पसंद करती हूँ। यहाँ सूजी कहती है क्या तुमने उससे अपना मोहब्बत का इजहार कर लिया है, तो वो कहती है अभी तो नहीं किया है, लेकिन अभी फिलहाल मेरी प्रॉब्लम नहीं है, प्रॉब्लम तुम्हारी है, तुम्हें अपनी प्रॉब्लम जल्दी से सॉल्व करना चाहिए। वो उसे काफी मोटिवेट करती है कि तुम्हें जाके इजहार करना चाहिए। सीन शिफ्ट होता है और हम देखते हैं यहाँ हायुन को जो यूजिन के घर पे पहुंच जाता है और उसे कहती है कि मैंने यहाँ स्टे करना है। वो उसे साफ कहता है कि तुम यहाँ स्टे मत करो और तुम यहाँ क्यों आई हो, तुम्हें मुझे बताना चाहिए था। बट वो कहती है कि मुझे बताने की क्या जरूरत जब मुझे पता है तुम यहाँ रहते हो। बट वो उसे कहता है कि ठीक है, अगर तुम्हारा स्टे का प्रॉब्लम है तो मैं तुम्हारे लिए होटल बुक करवा देता हूँ, वहाँ तुम्हारे लिए रूम बुक हो जाएगा। वो उसका लगेज पकड़ने लगता है कि इतने में वहाँ सूजी भागी हुई आती है और आगे आके देखती है कि यूजन ने उसका लगेज पकड़ा हुआ है और हायुन का हाथ उसके ऊपर है। तो वो ये सीन देखकर मिसअंडरस्टैंड कर जाती है और उन्हें सॉरी करके चली जाती है कि मैंने तुम्हें इंटरप्ट किया। अब यहाँ पर हायुन जल्दी से बोलने लग जाती है कि यूजन बस मुझे यहाँ रहने की जिद कर रहा है। अब यहाँ पर हम सीन देखते हैं कि वो चली जाती है, यूजन उसके पीछे भागता है, बट वो गर्ल्स डोमेट्री में एंटर कर जाती है और उसे आगे फिर कोई जाने नहीं दे रहा होता है। सीन शिफ्ट होता है और हम यहाँ हान को देखते हैं जिसका बास्केटबॉल का आज मैच होना होता है और यहाँ पर वो अपने फ्रेंड से डिस्कस कर रहा होता है कि हमें एक प्लेयर की जरूरत है क्योंकि उनका एक प्लेयर इल है, तो इसलिए वो अब परेशान बैठे होते हैं। इतने में हम देखते हैं कि एक बॉल उसकी तरफ आ रही होती है और उसे यूजन बचा लेता है। तो यहाँ पे वो उसे देखकर हैरान रह जाता है और उससे फेवर मांगता है कि मुझे तुमसे एक फेवर चाहिए, मैं तुम्हारे लिए सब कुछ करने को तैयार हूँ, मैं तुम्हें पैसे भी दूंगा, बस तुम मेरी और सूजी की मिसअंडरस्टैंडिंग को खत्म करवा लो। तो वो कहता है मैं उसका फ्रेंड हूँ, तुम मुझे इस तरह खरीद नहीं सकते हो, मैं अपनी फ्रेंड के साथ इस तरह नहीं कर सकता। अब यहाँ पर यूजिंग की बात सुनकर गुस्सा आता है और वो बॉल को बास्केट के पास फेंकता है और वो उसके अंदर से क्रॉस कर जाती है। सब लोग ये थ्रो देखकर बहुत हैरान रह जाते हैं। फिर वो उसे देखकर कहता है कि मुझे पता चला है कि तुम्हें एक प्लेयर की जरूरत है, तो मेरे बारे में तुम्हारा क्या ख्याल है। अब यहाँ पे हान सीधा हो जाता है और कहता है कि ठीक है, मैं तुम्हारी सूजी से मिसअंडरस्टैंडिंग खत्म करवाऊंगा। सीन शिफ्ट होता है और यहाँ हमें पहले का सीन दिखाया जाता है और यहाँ हम देखते हैं कि वो सूजी की बर्थडे के बारे में पूछ रहा होता है कि उसकी बर्थडे कब होनी है और वो उसे बता देता है। फिर वो डेट को सेट कर रहा होता है। एंड then friends अब मैच स्टार्ट हो जाता है। यहाँ हम देखते हैं सूजी और हान भी हान को सपोर्ट करने आए होते हैं और यहाँ पर हान उन्हें दिखाता है कि उनके साथ यूजंग भी खेल रहा है और उसी की टीम में है। वो लोग ये देखकर हैरान हो जाते हैं। वो सूजी को देख रहा होता है। इतने में वो ऊपर जाता है और सूजी से कहता है कि मैंने तुमसे बात करनी है। यहाँ पर सूजी उसे साफ कहती है कि मैं किसी भी बारे में कोई बात नहीं करना चाहती हूँ, लेकिन वो कहता है कि मैं एक्सप्लेन करना चाहता हूँ, तुम्हें मिसअंडरस्टैंडिंग हुई है। यहाँ पर इतने में हम देखते हैं कि वहाँ हायुन भी आई होती है और उसे सपोर्ट कर रही होती है। फिर वो उसके लिए एक पानी की बोतल लाती है और कहती है कि मैं आज तुम्हें फुल सपोर्ट करूंगी। ये बात देखकर सूजी को अच्छा नहीं लगता है, बट वो उससे पानी की बोतल लेता है और आकर सूजी को दे देता है और कहता है कि तुम मेरा काम करती हो ना, तो इसलिए मुझे तुम वाटर बॉटल की कैप खोल कर दो ताकि मैं पानी पीऊँ। अब वो उसे कैप खोल के देती है, वो पानी पीता है। इतने में हम देखते हैं कि एक न्यू एंट्री होती है और सब गर्ल्स उसे देखने लग जाती हैं। वो बहुत ज्यादा हैंडसम होता है, वो दूसरी प्लेयर का, वो दूसरी टीम का प्लेयर होता है और यहाँ पर सूजी भी उसे देखकर बाय बाय कर रही होती है और खुश हो रही होती है। और यहाँ पर यूजन जब ये सीन देखता है और कहता है कि तुम उसे देखकर इतना खुश क्यों हो रही हो, तो वो कहती है मेरी मर्जी, मैं उसकी मॉडल रह चुकी हूँ और उसका नेम निन बताती है। तो वो कहता है कि तुम्हें कोई हक नहीं है, तुम किसी और की मॉडल बनो, तुम सिर्फ अब से मेरी ही मॉडल बनोगी। और फिर वो कहता है कि अब मैं और कुछ नहीं कहूंगा, मेरा फोकस है कि मैं निन को हराऊं, और वो वहां से चला जाता है। यहाँ वैन भी कहती है कि तुमने अच्छा नहीं किया, मुझे हाँ ने बताया है कि आज तक उसने किसी भी गेम्स में पार्टिसिपेट नहीं किया, ये सब वो तुम्हारे लिए कर रहा है। अब यहाँ पे हम देखते हैं कि गेम स्टार्ट हो जाती है और यहाँ पर उनका टक्कर का मुकाबला हो रहा होता है। यूजिंग भी किसी से कम नहीं होता है और उसे निन बहुत तंग कर रहा होता है। तो यहाँ पर हम सूजी को देखते हैं जो निन को सपोर्ट कर रही होती है। इस बात से यूजिंग बहुत ज्यादा इंटरप्ट हो रहा होता है और फिर हम देखते हैं कि उनका टक्कर का मुकाबला चल रहा होता है, but in the end यूजन लास्ट बॉल फेंकता है और जिसकी वजह से वो जीत जाते हैं। बट बॉल थ्रू करने के बाद सूजी जब देखती है कि वो नीचे गिर चुका है तो वो बहुत ज्यादा परेशान होती है और उसकी तरफ भागती है और उसे जाके पूछती है कि तुम ठीक तो हो ना। वो इस तरह उससे अपनी चिंता करता देख बहुत ज्यादा हैरान हो जाता है, उसे बहुत अच्छा भी लग रहा होता है बट वो ठीक होता है। एंड then friends यहाँ हमें फ्लैशबैक का सीन दिखाया जाता है। यहाँ वैन भी हान से पूछ रही होती है क्या हमें रिलेशनशिप स्टार्ट करना चाहिए, क्या तुम इसके लिए रेडी हो, सोच लो। तो वो कहता है हाँ मैं बिल्कुल रेडी हूँ। और यहाँ अब वो दोनों एक दूसरे को किस करने लगते हैं, बट यहाँ पर उनका प्रोफेसर आके उनके दरमियान बैठ जाता है। वैन तो वहां से भाग जाती है बट हान को बाद में एहसास होता है कि उसके साथ हुआ क्या है, वो भी उठ के वहां से भाग जाता है। और गाइज ये एपिसोड हमारी यहाँ ही खत्म हो जाती है। तो गाइज अगर आप लोगों को मेरा ये ड्रामा पसंद आ रहा है तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और मेरी वीडियो को लाइक कर दें। Thank you so much.